अभी तक हम ऑलमोस्ट काफ़ी हद तक seo सारी पढ़ चुके हैं। इस टॉपिक में आपसे मैं बात करूंगा कि किस तरह से एक वेबसाइट अगर क्लाइंट आपको दे तो आप उसकी कैसे ऑडिट के लिए रिव्यू कर सकते हैं, उसमें ये कैसे पता कर सकते हैं कि क्या उसमें वेबसाइट की seo हुई हुई है या नहीं हुई हुई। मेरी कोशिश ये होगी कि अभी तक हमने जो भी सीखा है उसको हम एक एक करके काफ़ी हद तक मैं आपको इस काबिल बना दूं कि आप क्लाइंट से ये बात कर सकें फ़ौरन देखते ही कि आपकी वेबसाइट की seo कितनी ज़रूरी है। याद रहे कि मैं आपको इससे पहले वेबसाइट का ऑडिट और उसकी रिपोर्ट क्रिएट करना सिखा चुका हूँ। आपने बस उसी को ज़हन में रखते हुए इस वेबसाइट को देखना है, जो गलतियाँ नज़र आएंगी आप उसको लिख लेंगे। इस वीडियो में मैं आपको वो सब चीज़ें बताऊंगा जो मैं एक अगर वेबसाइट को देखूं तो उसको मैं कैसे जज करूंगा। आपने अपने तरीके से इसको डिटेल में लेके जाना है, डिपेंडिंग के आपको क्लाइंट ने कितने पैसे दिए। अगर आप फ्री में कर रहे हैं तो आप छोटा ऑडिट कर सकते हैं, अगर आप पैसे लेके कर रहे हैं तो आपको एक डिटेल्ड ऑडिट करना होता है जिसमें आपको फिर रिपोर्ट की रिपोर्ट भी क्रिएट करनी है और रिपोर्ट के साथ साथ आपने बाकी चीज़ें भी उसको देनी है जो जो भी आप क्लाइंट से कमिट करेंगे। तो आइए देखते हैं। अभी तक हमने जो सीखा है इस वीडियो में मेरी कोशिश होगी कि मैं आपको वो बता दूं कि किस तरह से एक वेबसाइट को देखते ही आप उसकी ऑडिट कर सकते हैं। सो फॉर एग्जांपल अगर आपको क्लाइंट एक वेबसाइट दे और आपको ये देखना हो कि इसमें seo हुई है या अभी तक नहीं हुई, तो आप उसको इन मराइल से गुजर कर आप ये बता सकते हैं कि किस तरह से इसकी बेहतरी इस वेबसाइट में लाई जा सकती है और क्या इसमें बेहतर है और क्या इसमें बेहतर नहीं है। सो फॉर एग्जांपल ये एक वेबसाइट है digital marketing Pakistan, इसकी आ, हम ऑडिट करेंगे। ये आप इसी तरह से समझें कि आपको क्लाइंट ने आपको ये वेबसाइट दी है ऑडिट करने के लिए या आप खुद अपनी वेबसाइट ऑडिट करने जा रहे हैं। तो ये मेरा तरीका है किस तरह से मैं वेबसाइट को जज करूँगा, लाजमी नहीं है कि आप भी इसी तरह से इसको जज करें। सो फॉर एग्जांपल सबसे पहले अगर मैं इसको देखूं तो मैं इसका डिज़ाइन देखूंगा कि क्या ये वेबसाइट मुझे बेहतर लग भी रही है या नहीं लग रही। सो अगर उसको आप ऊपर से लेके नीचे तक देखें तो इसमें आपको काफ़ी कंटेंट नज़र आ रहा है। इसमें वाइट स्पेस बहुत ज़्यादा है जो कि कई लोगों को अच्छी लगती है, कई लोगों को नहीं अच्छी लगती। बाकी इसमें अगर आप देखें तो एक हेडिंग नज़र आ रही है, उसके बाद कुछ टेक्स्ट नज़र आ रहा है और अगर मैं नीचे स्क्रॉल करूँ तो एक और पिच क्लियर है। इसमें काफ़ी हद तक वो चीज़ें एक्सप्लेन कर रहे हैं कि वो क्या क्या करते हैं। नीचे चल के digital marketing की सर्विसेज आ रही हैं, उन्होंने चार मेन सर्विसेज मेंशन की हैं और उसके बाद कुछ टेस्टिमोनियल्स हैं और एक फुटर है और इसमें बाकी सारा कंटेंट आपके सामने है। अब हमने ये देखना है कि टेक्निकली और नॉन टेक्निकली website SEO friendly है या नहीं। सो, सबसे पहले अगर मैं इसकी डोमेन देखूं तो मुझे कुछ चीज़ें समझ आ रही हैं। फॉर एग्जांपल इसका नाम इटसेल्फ एक कीवर्ड लग रहा है जो कि अगर आपकी वेबसाइट का नाम आपकी कीवर्ड के नाम पर होगा तो एक अच्छी पॉसिबिलिटी हो सकती है कि आप अपने कीवर्ड पे रैंक कर सकें, क्योंकि आपका कीवर्ड ही आपका ब्रांड का नेम बन जाता है। तो digital marketing dot P के एक कीवर्ड स्पेसिफिक डोमेन है। इससे इस कंपनी को फ़ायदा ये होगा कि ये digital marketing अगर कोई सर्च करे तो गूगल उसको रैंकिंग फैक्टर्स में से एक प्लस पॉइंट दे सकता है कि इसकी डोमेन में digital marketing इटसेल्फ लिखा हुआ है। और चूंकि ये लोकल वेबसाइट है, Pakistan को अगर आप टारगेट कर रहे हैं तो डॉट पी के वेबसाइट Pakistan में बेहतर रहती है, ना कि डॉट कॉम। सो अगर आप डॉट कॉम में करेंगे तो वो यूएस स्पेसिफिक डोमेन है। अगर आप डॉट पी के या किसी भी कंट्री में अगर आप seo करना चाह रहे हैं तो उस कंट्री की आप डॉट पी के या जो भी उस कंट्री की टी एल डी है या टॉप लेवल डोमेन है उसको आप करेंगे। इसी डोमेन में अगर आप एक और चीज़ देखें तो इसमें आपको नज़र आएगा कि एच टी टी पी एस यानी कि एस एस एल सर्टिफिकेट इसमें लगा हुआ है, जिसकी वजह से गूगल इसको एक सिक्योर वेबसाइट दिखा रहा है। और मैंने आपको पहले बताया था कि एक अगर वेबसाइट में एस एस एल नहीं होगा तो वो गूगल उसका एज अ रैंकिंग फैक्टर देखता है, अगर नहीं होगा तो आपको पेनल्टी पड़ सकती है। सो अगर एस एस एल है तो बड़ी अच्छी बात है, अगर नहीं है तो इसमें आपको एक रैंकिंग फैक्टर मिस हो जाएगा। आपको चाहिए कि आप एस एस एल लगाएं। आगे चल के आप ये देखेंगे कि इसमें मैं कोशिश करूँगा कि इसके मेटा टैग्स देखूँ। मेटा टैग्स देखने के लिए कंट्रोल यू या आप अगर क्रोम में हैं तो राइट क्लिक करके व्यू पेज सोर्स आप क्लिक कर सकते हैं। इसके सोर्स कोड में मैं जाऊंगा और मैं कोशिश करूंगा देखने की कि इसमें मेटा टैग्स किस हद तक अच्छे तरीके से लिखे हुए हैं। जैसे मैं इसको देखना शुरू करूंगा तो आप ये देख सकते हैं कि रो नंबर एट में इसका एक टाइटल लिखा हुआ है जिसमें इसका नाम digital marketing Pakistan ही लिखा हुआ है और साथ ही digital marketing एजेंसी एक और वर्ड भी इसमें एडेड है। सो इसको देखते ही मुझे समझ आ रही है कि digital marketing शायद इनका मेन कीवर्ड है, क्योंकि digital marketing इनके नाम में भी आ रहा है। digital marketing का कीवर्ड इन्होंने दो दफ़ा रिपीट किया अपने टाइटल में, जिसकी वैसे ज़रूरत नहीं है, आप एक दफ़ा भी लिखें तो काफ़ी है, लेकिन digital marketing इनकी डोमेन में भी आ रहा है। सो ये तीन चीज़ें मुझे हिंट दे रही हैं कि किस तरह से एक वेबसाइट जो है किसी पर्टिकुलर कीवर्ड के ऊपर रिलाई कर रही है। आगे मैं स्क्रॉल करूँ तो मुझे थोड़ा सा देखने से आइडिया हो रहा है कि ये डब्ल्यू पी कंटेंट यानी कि ये WordPress पे बनी हुई वेबसाइट, ये डब्ल्यू पी कंटेंट WordPress का फोल्डर होता है। अगर आपको नहीं पता तो आप इससे जज कर सकते हैं, लेकिन अगर आपकी वैसे रेगुलर वेबसाइट भी बनी हुई है तो आप उस तरह से भी इसको seo कर सकते हैं, उसमें कोई मसला नहीं है। लेकिन WordPress जैसे कि मैंने पहले बारहा बता चुका हूँ कि WordPress एक बेहतर सी एम एस है वेबसाइट के लिए। अच्छा, अगर चूँकि ये WordPress है तो आप इसमें देखेंगे कि इस इन्होंने योस्ट seo प्लगइन इंस्टॉल किया हुआ है, यहाँ से आप इस लाइन में देख सकते हैं। और उसके साथ ही आप देखेंगे योस्ट के थ्रू ही डिस्क्रिप्शन का मेटा टैग लगा हुआ है, जिसमें डिस्क्रिप्शन जो है वो तकरीबन 150 कैरेक्टर्स की लग रही है। और उसको मैं पढ़ना शुरू करूँ तो digital marketing Pakistan उन्होंने पहला अपना नाम ही लिखा हुआ है और नाम ही बेसिकली उनका कीवर्ड भी है। तो इससे मुझे श्योरिटी मिल जाती है कि वो digital marketing और digital marketing Pakistan पे ही शायद रैंक करना चाह रहे हैं।
और आगे भी देखेंगे तो digital marketing एजेंसी दोबारा रिपीट हो रहा है और उसके बाद Pakistan भी आ रहा है। उसके बाद marketing सॉल्यूशंस एक और कीवर्ड नज़र आ रहा है, जिसमें फिर digital media channels, digital media जो कि एक सिनोनिम कहा जा सकता है digital marketing का, वो भी उसमें आ रहा है। उसके साथ ही आप देखेंगे कि इसमें काफ़ी हद तक ओपन ग्राफ टैग्स जो कि फेसबुक देखता है या गूगल प्लस देखता था, अब गूगल प्लस नहीं है। सो गूगल प्लस और ओपन जो बाकी सोशल मीडिया हैं वो ओपन ग्राफ टैग्स को कंसिडर करते हैं अपने प्लेटफॉर्म्स पे डेटा दिखाने के लिए। साथ ही आप देखेंगे ट्विटर कार्ड की भी उन्होंने मेटा टैग्स डाले हुए हैं। ये सब चीज़ें जो हैं आपको हिंट दे रही हैं कि ये प्रॉपरली एक ऑप्टिमाइज वेबसाइट है। अगर इसमें ये टैग्स नहीं होते तो हम इसको कहते हैं कि ये बेहतर नहीं है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि ये अच्छे भी हैं। सो ये चीज़ याद रखिएगा कि सिर्फ टैग्स होना ही काफ़ी नहीं होता, टैग्स का ठीक होना भी बहुत ज़रूरी होता है। क्या वो टैग कीवर्ड ऑप्टिमाइज्ड है, इसका पता आपको तब चलेगा जब आप कीवर्ड रिसर्च कर चुके होंगे और आप फिर देखेंगे कि क्या digital marketing Pakistan एक अच्छा कीवर्ड था भी या नहीं। अगर digital marketing Pakistan या digital marketing एजेंसी एक अच्छा वर्ड नहीं है और यहाँ पर लिखा हुआ है तो वो आपसे आपको कोई हेल्प नहीं करेगा क्योंकि आपका वो ट्रैफिक लेके नहीं आ रहा। सो टैग्स होना काफ़ी नहीं होता, टैग्स का अच्छा होना भी ज़रूरी है। सो अगर आपको किसी टूल को यूज़ करते हुए या वैसे अगर आप इसको देख भी लेंगे तो ये याद रखिएगा कि इसकी क्वालिटी आपने अपने स्ट्रैटेजी से, अपने दिमाग से सोच कर जो भी आपने ब्रेन वर्क करना है उसके मुताबिक आपने सोचना है कि ये ठीक है भी या नहीं। आगे चलते हैं, इसको मैं मज़ीद देखना चाहूँगा कि ये किस तरह से इसमें कीवर्ड्स कौन-कौन से यूज़ हुए हैं, कितनी डेंसिटी में यूज़ हुए हैं। अगर डेंसिटी की बात करें तो मुझे वर्ड्स पूरी वेबसाइट में कम नज़र आ रहा है, ये शायद 500 वर्ड्स नहीं है, लेकिन इसको चेक कर लेते हैं। seo क्विक की एक्सटेंशन मेरे पास इंस्टॉल्ड है, मैं उसी तरह से seo क्विक को क्लिक करके इसका पेज इन्फो देखूंगा और इसमें कोशिश करूंगा कि ये देखूँ कि इसमें क्या-क्या चीज़ें अवेलेबल हैं। सो टाइटल मुझे जैसे कि हमने पहले देख चुके हैं सोर्स में कि टाइटल अवेलेबल है, जिसमें उन्होंने कीवर्ड्स यूज़ करने की कोशिश की है, लेकिन इसमें digital marketing दो दफ़ा लिखा गया है जिसकी ज़रूरत नहीं थी। तो यहाँ पर digital marketing की जगह एक दूसरा वर्ड आ सकता था, एक दफ़ा आपने लिख लिया वो काफ़ी होता है। मेटा डिस्क्रिप्शन में अगर आप देखें तो digital marketing Pakistan और digital marketing एजेंसी ये दोनों वर्ड्स आ रहे हैं। तो digital marketing अगर आप दो दफ़ा रिपीट नहीं करना चाहते तो आप इसको भी चेंज कर सकते हैं, लेकिन जैसे कि आपको पता होगा कि आप मेटा डिस्क्रिप्शन 300 लेटर्स तक लेके जा सकते हैं, 150 तक लाजमी है, 150 से 300 तक आपको अलाउड है। तो इसमें वो बड़ी मेटा डिस्क्रिप्शन नहीं है। नीचे जाएंगे तो गूगल की कैशे डेट अगर आप देखें तो 29 मई जो कि रिसेंट डेट है, इसका मतलब ये है कि गूगल ने इसको रिसेंटली ही क्रॉल किया है। बाकी फैक्टर्स इसके आप देख सकते हैं कि फेसबुक में ज़ीरो आ रहा है, गूगल प्लस में चूँकि अब वो एग्जिस्ट नहीं करता तो ये एरर आ रहा है, बाकी चीज़ों में इनकी कोई शेयरिंग नहीं है। डोमेन की अगर आप देखें तो इंडेक्सेबिलिटी जो है गूगल के तकरीबन 16 यूआरएल इंडेक्स हैं गूगल के अंदर इस डोमेन के, जो कि आप क्लिक करने पे देख सकते हैं कि कौन-कौन से क्रॉलर वेबसाइट के यूआरएल गूगल में क्रॉल्ड है। अगर आपके वेबसाइट के पेजेस ज़्यादा हैं और गूगल में कम आपको इंडेक्स नज़र आ रहा है तो इसका मतलब ये हो सकता है कि गूगल कुछ पेजेस तक आपके नहीं पहुंच सका। याहू में कोई नॉट एप्लीकेबल आ रहा है और इसका चेक कर लेते हैं क्यों आ रहा है।
याहू बता रहा है कि इसमें कोई भी नहीं है, लेकिन अगर आप देखें याहू में भी यू हैं। सो मे बी टूल का मसला है या मे बी याहू के डेटा का मसला है, लेकिन आपने सरासर टूल पे रिलाई नहीं करना, आपने अपना भी उसको वेरीफाई करना। बिंग में इंडेक्स के छः पेजेस नज़र आ रहे हैं, अगर आप इसको क्लिक करके देखेंगे तो बिंग में आपका एक यूआरएल ओपन होगा जिसमें आपको पूरी वेबसाइट के यूआरएल नज़र आ रही होंगे। सो बिंग भी एक सेकंड बिगेस्ट सर्च इंजन कहलाता है यूएस के अंदर। अगर आप गूगल के बाद बिंग को भी ऑप्टिमाइज़ करना चाहें तो आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि आप ये अंडरस्टैंड करें कि बिंग में कितने यूआरएल्स हैं और वो किस हद तक आपको गूगल बिंग आपके कहाँ तक किन कितने पेजेस तक पहुँच सका है। सो, अगर मैं नीचे क्रॉल करूँ तो आप देखेंगे कि कीवर्ड डेंसिटी मुझे नज़र आ रही है। इसमें टोटल 693 वर्ड्स लिखे हुए हैं वेबसाइट के ऊपर। मैं समझ रहा था 500 हैं, लेकिन ये 500 से ज़्यादा हैं। आल्दो देखने में कम लग रहे थे लेकिन ये ज़्यादा है, पर मेरा ख्याल से अगर हज़ार होते तो और ज़्यादा बेहतर हो सकता था। सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला सिंगल वर्ड जो है वो digital है, जो तकरीबन सैंतालीस दफ़ा रिपीट हो रहा है, जिसकी डेंसिटी तकरीबन six point seven eight percent बन रही है, जो कि हमारे थ्रेशोल्ड से थोड़ी सी ज़्यादा है। ये आपको थोड़ा सा रिस्की हो सकता है, अगर आप डेंसिटी पाँच से कम रखना चाहते हैं तो आपको कोशिश करनी है कि कम से कम उन उन वर्ड्स को उतनी दफ़ा यूज़ करें जितनी दफ़ा वो आपकी आपकी ज़रूरत है। साथ ही अगर आपको टूल ये बता रहा है कि digital का वर्ड जो है वो टाइटल में भी है और वो कीवर्ड में भी है, उसके बाद वो एच वन में भी यूज़ हो रहा है। सो ये आपको हिंट देता है कि किस तरह से आपके वो कीवर्ड्स मेन इंपॉर्टेंट जगहों पे ऑलरेडी मौजूद हैं। तो digital और marketing दोनों मेन वर्ड्स चल रहे थे, साथ Pakistan भी चल रहा था, तो सब आपको नज़र आ रहे हैं कि वो कहाँ कहाँ मौजूद हैं। उसके बाद अगर आप नीचे क्रॉल करें तो आपको इसी तरह से एजेंसी का वर्ड भी नज़र आ रहा है, वो भी तीन जगहों पे ख़ास जगहों पे मौजूद है। अगर आप टू वर्ड फ्रेजेस में जाएंगे तो digital marketing जो है वो इकट्ठा तकरीबन उनतीस दफ़ा रिपीट हो रहा है, उसकी डेंसिटी आठ परसेंट बन रही है, जो कि कदरे ज़्यादा है। उसके बाद marketing Pakistan वो भी तकरीबन नौ दफ़ा रिपीट हो रहा है और उसकी डेंसिटी ढाई परसेंट है, यानी कि दो टू टू पॉइंट सिक्स परसेंट। अगर आप देखें तो तीन वर्ड फ्रेजेस में digital marketing Pakistan जो है तकरीबन नौ दफ़ा रिपीट हो रहा है, जो कि कंपनी का नाम है। और उसके बाद जो सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट कीवर्ड नज़र आ रहा है वो digital marketing एजेंसी के नाम से है, जो कि उनका टारगेट कीवर्ड भी है। सो टारगेट कीवर्ड जो है ऑलमोस्ट वो उसकी मेन डेंसिटी जो है वो one point seven three percent है। हालांकि digital marketing और digital marketing एजेंसी या digital marketing Pakistan, ये तीनों ही ऑलमोस्ट टारगेट कीवर्ड्स लग रहे हैं इसके। और ये आपने देखना है कि आप किस तरह से उनको मिक्स करके अपने ब्रांड के नाम के साथ या विदाउट ब्रांड नेम आप उनको यूज़ करेंगे। सो, आगे चलते हैं digital marketing Pakistan ऑन, ये फोर वर्ड फ्रेजेज हैं जिसमें चार वर्ड्स में आप देखेंगे digital marketing Pakistan के साथ ऑन आ रहा है और ये तकरीबन चार दफ़ा आ रहा है। On does not make any sense, जिसका मतलब ये कि ये रेगुलर सेंटेंस में है, ये आपका कीवर्ड नहीं हो सकता। ऑन का वर्ड जो है वो कीवर्ड को रिप्रेजेंट नहीं करता। उसके बाद मीडिया एंड बिजनेस डेवलपमेंट है, वो तकरीबन तीन दफ़ा रिपीट हो रहा है। और इस तरह से S E O and social media, social media and business, ये सारी चीज़ें आपकी रिपीट हो रही हैं। लेकिन आप ये देखेंगे इनमें कोई भी मेन कीवर्ड डेस्टिनेशन में नहीं है, कहीं पर भी टाइटल में या हेडिंग में नहीं है, ये टेक्स्ट में कहीं ना कहीं रिपीट हो रहे हैं। अगर मैं इसके डायग्नोसिस पे जाऊंगा तो वहाँ मैं क्विकली देख सकता हूँ कि seo क्विक ने क्या ऑडिट निकाला है। वो कहता है यूआरएल ठीक है, जो कि ठीक लग रहा है क्योंकि इसकी लेंथ बहुत ज़्यादा नहीं है और इसमें जो है कीवर्ड भी हमारा एडिड है। उसके बाद कैनोनिकल भी इसमें एडिड है, जो कि मैंने आपको बताया था डुप्लीकेशन को कंट्रोल करता है, इसका मतलब ये ठीक है। टाइटल 56 करेक्टर्स का है, आपको याद होगा कि हमारे पास टाइटल की लेंथ जो है वो 60 70 करेक्टर्स तक जा सकती है। सो अगर आपका टाइटल छोटा है तो आप इसको बड़ा कर सकते हैं। ये 56 का टूल बता रहा है कि ठीक है, लेकिन मेरी नज़र में इसको बड़ा होना चाहिए। अगर आप यहाँ पर एक दो वर्ड्स और डाल सकते हैं तो वो आपके लिए बेहतरी है, आप कीवर्ड यूज़ कर सकते हैं। मेटा डिस्क्रिप्शन आप देखेंगे तो 154 करेक्टर्स हैं, यहाँ पर इसको 300 करेक्टर्स तक जा सकते हैं आप। अगर आप मिनिमम 150 या मैक्सिमम आप 300 तक जाएंगे तो इसमें भी बेहतरी के चांसेस बहुत मौजूद हैं। अगर आप नीचे आएँ, मेटा कीवर्ड्स नहीं यूज़ किए, गूगल इनको नहीं देखता, लेकिन कुछ सर्च इंजन इसको अभी देखते हैं। ये आपकी मर्ज़ी है, आपने इसको ऐड करना है या नहीं करना। आगे चल के देखेंगे तो हेडिंग्स में आप देखेंगे कि एच वन में एच वन एक दफ़ा ही आ रही है, जबकि एच टू तीन दफ़ा और बाकी डिवाइडेड है, एच थ्री और एच फोर एग्जिस्ट नहीं करते, एच फोर फोर दफ़ा है एक्चुअली। सो एच वन एक दफ़ा लाजमी चाहिए, दो दफ़ा नहीं होना चाहिए। बाकी एच टू या एच फोर या एच थ्री जैसे भी आपका पेज का लेआउट स्ट्रक्चर बनता है वो डिज़ाइनर के साथ बैठ के आप डिस्कस कर सकते हैं, लेकिन आपको इस तरह से स्प्रेड आउट करना है, अपने मेन कीवर्ड्स हेडिंग्स में डालने हैं। तो आप देखेंगे digital marketing एजेंसी और Pakistan ये ऑलमोस्ट मेन हेडिंग में आ रहे हैं। उसके बाद अगर आप देखेंगे हेडिंग टू में भी digital marketing वर्ड रिपीट हो रहा है। उसके बाद हेडिंग टू में service, full service, digital marketing agency, digital marketing agency main keyword था। उसके बाद सर्विसेज या digital marketing सर्विसेज, इस तरह से आप देखेंगे सिनोनिम में या रिलेटेड कीवर्ड में काउंट हो सकते हैं। इसी तरह से आप देखें कि इमेजेस तो मौजूद हैं, लेकिन उनमें पंद्रह इमेजेस हैं जो कि विदाउट ऑल टेक्स्ट हैं, जो कि seo के लिए बेहतर नहीं है। आपको इमेजेस लगाने हैं तो उसमें ऑल टेक्स्ट यानी कि कीवर्ड्स इमेजेस में भी डालने हैं। टेक्स्ट इसमें कम है, यहाँ पर आप रेशो देखेंगे कोड की रेशो ज़्यादा है, टेक्स्ट की रेशो कम है, तो आपको इसको, इसको टेक्स्ट बढ़ा लेना चाहिए, जैसे कि मैंने पहले प्रोडिक्ट किया था। फ्रेम्स इसमें नहीं लगे हुए, जिसका मतलब ये बेहतर है। फ्रेम्स की टेक्नोलॉजी पुरानी हो चुकी है और अब हम उसको यूज़ नहीं करते हैं। फ्लैश भी नहीं डिटेक्टेड, फ्लैश भी नहीं चाहिए। माइक्रो फॉर्मेट, स्कीमा और ओपन ग्राफ, ये जो एडवांस चीज़ें हमने पढ़ी हुई हैं, इसमें आप देखेंगे कि माइक्रो फॉर्मेट इसमें एग्जिस्ट नहीं करता, जो कि एक नेगेटिव पॉइंट है, इसको आपको ऐड करना होता है। सो इस वेबसाइट में माइक्रो फॉर्मेट मिसिंग है, स्कीमा टैग्स भी इसमें मिसिंग है, जबकि ओपन ग्राफ हमने देखा था कि वो पहले से लगे हुए थे। ट्विटर कार्ड भी इसमें एडिट है। सो ये चीज़ें सोशल पॉइंट ऑफ व्यू से सोशल seo यानी कि ओपन ग्राफ टैग्स या ट्विटर टैग्स दोनों मौजूद हैं। ए एम पी वर्जन इसका अभी मुझे लगता है कि नहीं है, क्योंकि इसमें ये एक एरर दे रहा है, इसको आपको वेरीफाई करना पड़ेगा कि ए एम पी फ्रेंडली आप हैं या नहीं। मेटा व्यू पोर्ट इसमें बता रहा है कि वो उसमें गूगल उसको प्रॉपरली स्केल कर पा रहा है क्रोम ब्राउज़र के अंदर। सो ये गूगल एक अच्छी प्रॉपर्टी समझता है, इसको आपको देखना है कि आपका ये नेगेटिव पॉइंट तो नहीं आ रहा। आगे चलेंगे तो बाकी सारे भी हमारे चेक मार्क्स आ रहे हैं, जिसमें robot dot E X exist करती है, इसको मैं ओपन कर लेता हूँ। साथ ही मैं नीचे देखूँगा एक्सएमएल साइट मैप भी एग्जिस्ट करता है, इसको भी मैं ओपन कर लेता हूँ।
और उसके बाद लैंग्वेज भी मेंशन है इसमें यूएस की, इसमें डॉक्टर भी मेंशन है, इनकोडिंग भी मेंशन है, गूगल एनालिटिक्स भी इसमें इंस्टॉल्ड है। ये एक डिफरेंट टॉपिक है, इसका seo से कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन अगर आप गूगल एनालिटिक्स में ट्रैकिंग नहीं कर रहे हैं तो इसका मतलब मे बी आपको पता नहीं चलेगा कितने लोग आए हैं या आपकी वेबसाइट पे कितने लोग नहीं आए हैं। फेव आइकन भी मौजूद है इसमें, जिसका मतलब ये है कि आप ऊपर ये जो ग्रीन बटन देख रहे हैं ब्राउज़र्स के अंदर, ये आपको फेव आइकन कहलाता है। इससे आपको पूरे ब्राउज़र में देखेंगे आप हर एक को फेव आइकन हर वेबसाइट का एक उसकी आइडेंटिटी बन जाता है। एनीवेज हम वापस जाते हैं अपने रोबोट्स वाली फाइल के ऊपर। सो रोबोट्स अगर आप देखेंगे तो इसमें रोबोट्स में बाकी सब अलाउड है, सिर्फ एक फोल्डर नॉट अलाउड है जो कि आपको ज़रूरत नहीं होती। लेकिन आपको यहाँ पर साइट मैप एडिट नहीं है, जो कि एक नेगेटिव पॉइंट हो सकता है। अगर आप यहाँ पर साइट मैप कॉलन, अगर साइट मैप का यूआरएल लिखेंगे जो कि ये यूआरएल है, तो वो एक बेहतर होगा, गूगल को एक्सेसिबिलिटी या बाकी सर्च इंजन को एक्सेसिबिलिटी में आसानी होगी। एग्जाम्पल साइट मैप में आप देखेंगे सिर्फ पेज का साइट मैप एग्जिस्ट करता है, आप उसको क्लिक करेंगे तो उसके अंदर बाकी सारे पेजेस और उनकी उनके अंदर कितने इमेजेस हैं और उसके साथ लास्ट टाइम कब मॉडिफाई हुआ था, सारी चीज़ें उसमें मेंशन है। ये साइट मैप आप जब गूगल सर्च कंसोल में जब डालते हैं तो गूगल आपके सारे के सारे यूआरएल ईजिली क्रॉल कर सकता है। तो इस तरह से आप एक बेहतर तरीके से बता सकते हैं कि किस वेबसाइट में क्या मसले हैं और किस वेबसाइट में क्या मसले नहीं हैं। आपको ये एम्पावर करेगा कि किस तरह से वेबसाइट की seo कहाँ स्टैंड करती है। जैसे कि आपने देखा कि कुछ ही मिनट्स में मैंने एक वेबसाइट की बैक एंड से और फ्रंट एंड से दोनों से मैंने उसको रिव्यू कर लिया है। ये आपको हेल्प इस तरह से कर सकता है कि आप अपनी वेबसाइट या अपने क्लाइंट की वेबसाइट जो भी आपको ऑडिट करने के लिए आती है या seo करने के लिए आती है, आप उसको रिव्यू करेंगे, उसमें से गलतियाँ निकालेंगे और डिपेंड ये करता है कि आपने कितना टाइम लगाना है उसके ऊपर। तो मैं ये करता हूँ कि अगर मुझे क्लाइंट कोई कहता है कि जी मैंने seo करवानी है, तो मैं उसको फ़ौरन रिव्यू करके उससे बात करने के काबिल हो जाता हूँ कि भाई आपके ये ये मसले मुझे अभी फ़ौरन देखने में नज़र आ गए हैं और ये इसको हम ठीक करेंगे। लेकिन अगर इसका डिटेल्ड ऑडिट अगर आपसे कहा जाए, फॉर एग्जांपल कि वो आपको पैसे देता है कि इसमें सारी गलतियाँ निकालो, तो आपको चाहिए कि आप इसका डिटेल्ड ऑडिट करें बैठकर और इसकी रिपोर्ट बनाएं और उसके बाद रिपोर्ट प्रेजेंट करें। तो इससे ये फ़ायदा होगा कि आप इसको एज अ सर्विस भी सेल कर सकते हैं, लेकिन अगर आप एज अ सर्विस इसको नहीं करेंगे, इसको सिर्फ अगर आपने बेस बनाकर पूरा project लेना है तो आप इसको एज अ फ्री ऑडिट करके एक रिपोर्ट पेश करके क्लाइंट को कन्विंस कर सकते हैं कि आप एक बेहतरीन एक्सपर्ट हैं seo के अंदर और आप जो कर रहे हैं आपको पता है आप वो क्या कर रहे हैं। ये चीज़ें इसलिए ज़रूरी हैं कि क्लाइंट आपको तब पैसे देगा जब आप उसको ये कॉन्फिडेंस देंगे कि आपको काम आता है। तो वो कॉन्फिडेंस आपको तब आएगा जब आपको वाकई देखने में आ, आपको नज़र आएगा कि प्रॉब्लम्स क्या हैं और उसको आप बता सकेंगे कि ये प्रॉब्लम्स एग्जिस्ट करती हैं और उसको हम ठीक करेंगे। मेरा पूरे कोर्स का मतलब ये था कि आप इस काबिल हो जाएं कि आप seo एक तो जज कर सकें किसकी वेबसाइट कैसी हुई है या किसकी नहीं हुई है, जिसकी नहीं हुई उसकी कैसे बेहतर करनी है और इसके बाद इसको पैसे कैसे कमाने हैं, इसको seo आगे ट्रांसलेट कैसे करना है, क्योंकि प्रॉब्लम्स अगर आपको पता होंगी तो ये आप सोल्यूशन प्रेजेंट करेंगे। क्लाइंट को जब ये पता होगा कि इसको पता है मेरी प्रॉब्लम्स क्या हैं और इसको ये पता है कि इसका सोल्यूशन क्या है, तो वो आपको पैसे देना पसंद करेगा। या आप अपनी वेबसाइट की seo कर रहे हैं तो आप उसको ज़ाहिर बात है बेहतर कर सकेंगे।